नमस्कार दोस्तों, आप किसी भी रिवर फ्रंट पर अगर गए होगे तो काफी ज्यादा ब्यूटीफुल लगता है। उसका मेन कारण यह है कि उसको जो बनाया जाता है, जो स्ट्रक्चर किया जाता है, जैसे कि आप लेफ्ट साइड के पिक्चर में देख सकते हो, ये Sabarmati Riverfront ही है। तो इसका मेन कारण यही है कि जो विड्थ वगैरह आप देख रहे हो, हर जगह आपको एकदम सेम देखने को मिलता होगा। तो इस तरह से बनाया जाता है ताकि ये अच्छा लगे। प्लस इसके किनारे एक बहुत ही कई सारे फैसिलिटीज दिए जाते हैं यहाँ पर घूमने के लिए, पार्क्स, अम्यूजमेंट पार्क्स बनाए जाते हैं, कई तरह की चीजें बनाई जाती हैं ताकि लोग आकर अपना समय वहां व्यतीत कर सकते हैं। तो I am sure आपने Sabarmati Riverfront के बारे में सुना होगा। गुजरात के अंदर अहमदाबाद में काफी ज्यादा इसकी चर्चा होती है। देश का माना जाता है कि पहला इतने अच्छे से इसको बनाया गया था। इनफैक्ट यहाँ पर तो पानी भी नहीं होता था, लेकिन नर्मदा वगैरह की तरफ से इसको पानी लाया गया था। मैं आपको बताऊंगा इस सबके वीडियो में इसके बारे में। तो Sabarmati Riverfront जो है पहला फेज तो आपका हो चुका है, लेकिन फेज टू यहां पर इसकी काफी चर्चा हो रही है और स्पेसिफिकली यहां पर जो बिजनेस है उसके पर्सपेक्टिव से यहां पर चर्चा हो रही है कि उसको एक तरह से ज्यादा डेवलप किया जाएगा एक पर्टिकुलर स्ट्रेच में। तो ये फेज टू है क्या, हम इसकी एग्जैक्टली क्यों चर्चा कर रहे हैं, इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है कि यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल के लिए, अगले साल के लिए, तो आप हमारे यूपीएससी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर comprehensive वे में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, जो भी आपका Static करंट, जितनी भी चीजें हैं, एक जगह आपको उपलब्ध करा दिया जाता है ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को और अच्छे से कर सकें। चलिए यहां पर एग्जैक्टली देखते हैं कि हम इसकी चर्चा कर ही क्यों रहे हैं, क्योंकि अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है, वही इन सभी चीजों को देखता है सिटी के अंदर। तो 2021-22 का यहां पर बजट आया है जिसमें 1000 करोड़ रुपए अलग से रख दिए गए हैं। किसके लिए? Sabarmati riverfront development project के लिए। ये फेज टू है, ध्यान रखिएगा, जो कि बहुत ही जल्द शुरू हो सकता है। तो चलिए इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन है कि रिवर फ्रंट होता क्या है, हम इससे समझते क्या है। तो रिवर फ्रंट का सिंपल अर्थ ये हुआ, कोई भी जो रिवर है जो पास हो रही है उसके लेफ्ट और राइट साइड में जो भी आपका जो आपका लैंड आता है उसी को हम रिवर फ्रंट कहते हैं। मतलब जिस तरह से उस पूरे चीजों को डेवलप किया जाता है उसके लेफ्ट और राइट में, वो पूरा जो रीजन है उसी को कहा जाता है रिवर फ्रंट, ठीक है। जिसमें इस पूरे लैंड के अंदर आपको कई प्रकार की चीजें, जैसे डॉक्स हो गए, कैफेज हो गए, म्यूजियम्स हो गया, पार्क्स हो गया, सभी कुछ देखने को मिलता है। और आज के डेट में किसी भी शहर से अगर कोई रिवर गुजर रही होती है तो उस रिवर को रीडेवलप किया जाता है और एक मॉडर्नाइजेशन का प्रतीक होता है। वो सिटी ब्यूटिफिकेशन में बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है। यहां पर आप पिक्चर्स देख पाओगे, ये सब मैं साबरमती का ही आपको दिखा रहा हूं। और यहां पर भी आप देख सकते हो, रात को भी मैं गया वहां, वहां पर बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। कभी आपको मौका मिले जरूर जाना चाहिए वहां पर घूमने में, शाम के समय टहलने में बहुत अच्छा लगता है। इनफैक्ट आपको पता होगा तो एक जो सी प्लेन है उसकी भी शुरुआत की गई है यहां से, आपका Sabarmati Riverfront से ही शुरुआत होता है और आप जो है स्टैचू ऑफ यूनिटी, वहां पर केवड़िया जो जगह है वहां पर भी आप जा सकते हो उसके तहत। तो कई सारी चीजें अगर इसकी शुरुआत होती है तो टूरिज्म वगैरह पर्पज से काफी मदद करता है। देखिए जब हम साबरमती की बात करते हैं, इस रिवर के बारे में जान लीजिए, ये वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है। हमारे देश में बहुत ही कम ऐसे रिवर हैं जो कि वेस्टर्न की तरफ फ्लो होते हैं। ऑल्दो आप देखोगे तो साउथ वेस्ट की तरफ ये फ्लो हो रहा है और इसका शुरुआत होता है, ये जो रिवर है ये आता है आपका अरावली रेंज से, ध्यान रखिएगा आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से। उदयपुर जो डिस्ट्रिक्ट है वहां से ये शुरुआत होता है राजस्थान में। तो सिर्फ दो स्टेट को ये क्रॉस करता है, राजस्थान और गुजरात। और गुजरात में आपको पता ही है कि अहमदाबाद से गुजरते हुए ये आपका चला जाता है गल्फ ऑफ खंबात में। तो ध्यान रखना है आपको कि गल्फ ऑफ कच्छ में नहीं जाता है, ये ऊपर है गल्फ ऑफ कच्छ और नीचे वाला जो है इसको कहते हैं गल्फ ऑफ खंबात। और ये टोटल डिस्टेंस इसका 371 किलोमीटर के आसपास है। लेकिन मैं आपको बताऊं तो सबसे पहली चीज जो इसमें होती है किसी भी रिवर फ्रंट को डेवलप करने में, तो ये जो रिवर आप देख रहे हो ना, यहां पर क्या किया जाता है कि इसका जो विड्थ है एक तय कर लिया जाता है कि पूरे शहर से जब ये रिवर गुजरेगी तो इस रिवर का विड्थ कितना होगा, क्या 100 मीटर विड्थ होगा, 150 मीटर विड्थ होगा। तो ये जब तय हो जाता है तो जैसे ये गुजर रही होती है शहर से, ये आपका उतना ही विड्थ होता है। इसकी वजह से क्या होता है कि सपोज कहीं पर अगर रिवर का जो विड्थ था वो अगर 300 मीटर था, तो अगर हमें बनाना है 150 मीटर, तो यहां पर क्या होगा, 150 मीटर आपका रिक्लेम हो जाएगा, मतलब कि रिवर से हम जो लैंड है वो ले सकते हैं। तो इसी की वजह से आपको इतने सारे जो बगल में लैंड दिख रहे हैं वो इसी को लैंड रिक्लेमेशन कहा जाता है। तो यहां पर आप देखोगे तो अहमदाबाद सिटी से जब ये साबरमती रिवर पास हो रही होती है तो 263 मीटर ये कांस्टेंट विड्थ आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी, मतलब कि जो विड्थ है इस रिवर की 263 मीटर के आसपास है। और इसकी वजह से आप देखेंगे तो अहमदाबाद शहर में 204 हेक्टेयर, 204 हेक्टेयर जो है वो रिवर से हमने लैंड को रिक्लेम कर दिया है, मतलब हमें एक्स्ट्रा लैंड मिल गए हैं, उसमें हम जो चाहें कर सकते हैं। और टोटल जो लेंथ है रिवर फ्रंट की अहमदाबाद में ये करीब 11 किलोमीटर के आसपास है पहले फेज में। हो सकता है सेकेंड फेज में अगर कुछ चेंज किया जाता है तो हमें और ज्यादा लैंड रिक्लेमेशन हो जाएगा। तो ये 204 हेक्टेयर जो है अभी तक हमने लैंड को रिक्लेम कर दिया है। लेकिन इसमें याद रखिएगा, इसमें 126 हेक्टेयर का एक सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो कि फेज टू के अंदर यहां पर डेवलप करने की बात कही जा रही है, इससे एक्सक्लूड किया गया है, मतलब कि ये अलग से लैंड हमारे पास अवेलेबल है, पहले से अवेलेबल था यहां पर। अब जो लैंड जो रिक्लेम करते हैं उसमें कई तरह की चीजें बनाई जाती हैं, जैसे रोड हो गया, ठीक है, ऊपर ऊपर जमीन पर कुछ और पेवमेंट्स वगैरह बनाए जाते हैं, कई सारी जो चीजें हैं। अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एक बॉडी बनाई है, एक कंपनी बनाई है जिसका नाम है स्पेशल पर्पस व्हीकल है, ये Sabarmati river front development corporation limited SRDFCL, ये ये कंपनी बनाई गई है जिसमें सरकार, प्राइवेट सभी लोग आकर इसमें अपना जो, जो है योगदान देते हैं और ये पूरा रिवर फ्रंट को बनाया गया था। तो यहां पर जब रिवर फ्रंट बनाया जाता है उसमें क्या होगा ये डिपेंड करता है कि हमारे पास लैंड कितना आया है, उस लैंड को हम किस प्रकार से यूज कर सकते हैं, सिटी के अंदर रोड का नेटवर्क कैसा है, मतलब बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करता है, तब हम वहां पर अलग अलग चीजें बनाते हैं, ऐसा बताया जाता है। लेकिन यहां पर जो सेकेंड फेज है जो हम बनाने जा रहे हैं, यहां पर सेकेंड फेज में यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज डेवलप करी जाएगी वो है आपका सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट। अब ये सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है क्या?
तो जैसे कि आपने ये रिवर फ्रंट देखा ना, ये रिवर फ्रंट है, तो इसमें ये टोटल 11 किलोमीटर का मैंने आपको बताया अहमदाबाद के अंदर। इसमें से कुछ हिस्सा वो चुना जा रहा है जहां पर जो बिजनेस के पर्पस से काफी काम आएगा, मतलब कि जो बिजनेसेस एक्टिविटीज हैं उस पर्टिकुलर एरिया में वो काफी हद तक फैल जाएंगे। तो यहां पर एक तो ईस्टर्न साइड है, एक तो वेस्टर्न साइड है, दोनों तरफ डेवलप किया जा रहा है, जिसको कहा जा रहा है सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। इसमें अगर आप देखोगे तो जो वेस्ट वाला बैंक है, वेस्टर्न साइड वाला बैंक है, उसमें करीब 5 से 6 किलोमीटर का जो स्ट्रेच होगा आश्रम रोड पर, जो लोग अहमदाबाद रहते हैं उनको पता होगा, जो उस्मानपुरा और से लेकर एलिस ब्रिज जो है वहां से वहां तक जो है आपका 5 से 6 किलोमीटर का स्ट्रेच है, वहां पर सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलप किया जाएगा और टोटल लैंड ये करीब 126 हेक्टेयर के आसपास बताया जा रहा है। इसके अलावा ईस्टर्न बैंक पर भी न्यू कमर्शियल हब बनाने की बात कही जा रही है 52 हेक्टेयर पर, और इसका भी जो रीजन है वो आप देख सकते हो, गांधी ब्रिज से डची जो है ये आपका रीजन है। तो एग्जैक्टली यहां पर किया क्या जा रहा है, जब हम बात करें सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट, तो एक चीज तो हमें समझ में आती है कि जो ऑफिसेज वगैरह होते हैं, जो कॉर्पोरेट ऑफिसेज वगैरह होते हैं, वो बड़ी मात्रा में लाए जाएंगे, ताकि यहां पर सिटी को एक तो स्पेस मिल जाएगा कि वो लोग अपना ऑफिस रिलोकेट कर सकते हैं। और एक होता है ना कि एक पर्टिकुलर एरिया में बिजनेसेस हैं, सबको पता होता है कि यहां पर बिजनेस हब है ये, तो एक बिजनेस हब जैसा बन जाएगा ये। यहां पर बताया जा रहा है कि पेडेस्ट्रियन फ्रेंडली रोड्स बनाए जाएंगे, मतलब कि वहां पर व्हीकल्स वगैरह नहीं होंगे, सिर्फ पेडेस्ट्रियंस होंगे, वो वॉक कर सकते हैं। या इसके अलावा यहां पर जो बिल्डिंग्स हैं उसको उसका जो साइड है वो रिवर फ्रंट की तरफ दिया जाएगा, ताकि इसका व्यू काफी अच्छा है, ठीक है। और यहां पर रोड को और ज्यादा वाइड किया जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। इनफैक्ट जो अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है और इसके अलावा अहमदाबाद अर्बन डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है, वो यहां पर कई सारे एवेन्यूज नए डेवलप करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा मैं बताऊं तो इस पूरे रीजन में जो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है, यहां पर एक सबसे बड़ी जो चीज की जा रही है कि स्काई लाइन, मतलब जो जो फ्लोर्स हैं बिल्डिंग्स के, कई सारे ऊंचे ऊंचे बिल्डिंग्स अब देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहां पर जो जो ये जो कंपनी है जो पूरा रिवर फ्रंट डेवलपमेंट कर रही है, उसमें बताया गया है कि जो फ्लोर स्पेस इंडेक्स होता है, बेसिकली क्या होता है कि आपके पास जितना लैंड अवेलेबल है उस पर आप कितने फ्लोर्स बना सकते हो, ठीक है। तो यहां पर इसको 1.8 से बढ़ाकर 5.4 किया जा रहा है, जिसके तौर पर बताया जा रहा है कि 6 से लेकर 20 फ्लोर्स के बिल्डिंग यहां पर बनाए जा सकते हैं, ठीक है। मतलब 22 फ्लोर्स तक के बिल्डिंग्स बनाए जाएंगे, तो कई तरह के, कई सारे इस तरह के बिल्डिंग आएंगे, तो ऑब्वियस सी बात है जो पूरा एरिया है वो और ज्यादा ब्यूटीफुल आपको वहां पर देखने को मिलेगा। इनफैक्ट यहां पर जो कंपनी है वो बता रही है कि करीब 16.4 लाख स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है वो सेल किया जाएगा, मतलब यहां पर सेल पर लाया जाएगा, लोग खरीद सकते हैं और वहां पर बिल्डिंग्स वगैरह डेवलप किया जा सकता है। और यहां पर जो कंपनी है HCP design planning and management private limited, वो इस सबको कर रही है। यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि सिटी की जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ही ज्यादा बेहतरीन कर दी जाएगी। यहां पर बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम लाया जाएगा, मेट्रोज वगैरह लाए जाएंगे। इनफैक्ट यहां पर प्रेजेंट में अगर आप देखोगे अहमदाबाद शहर में जो ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है वो 25% कवर करता है पूरे एरिया में जो अहमदाबाद है। अब इसको बढ़ाकर करीब डबल कर दिया जाएगा, मतलब अहमदाबाद में 50% एरिया में आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट देखने को मिलेगा और ग्रीन कवर भी जो ट्रीज वगैरह हैं वो भी बढ़ाए जाएंगे और 20% से बढ़ाकर 40% पूरे अहमदाबाद में आपको ग्रीन कवर देखने को मिलेगा इस फेज टू के मुताबिक। तो ऐसा यहां पर अब बताया गया। Let's see कि किस तरह से चीजें टर्न आउट होती हैं। लेकिन मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं कि जो साबरमती वाला रिवर फ्रंट है वो बाकी पूरे विश्व में अगर आप देखोगे जितने भी रिवर फ्रंट देखने को मिलते हैं, चाहे सिंगापुर में हो, साउथ कोरिया, जहां पर भी आप देखते हो, लंदन में आपने देखा होगा, इन सबसे काफी अलग है साबरमती रिवर वाला, क्योंकि साबरमती रिवर में जो पानी है वो रेन फेड से नहीं आता है, सॉरी सॉरी ये रेन फेड मतलब कि बारिश के ऊपर काफी हद तक निर्भर करता है। मतलब कि बारिश अगर आएगी तब तो ये काफी पानी भर जाएगा इसके अंदर, क्योंकि ग्लेशियर से या फिर कहीं से पानी कंटिन्यूअस फ्लो तो आ नहीं रहा है इसके अंदर। तो इसकी वजह से क्या होता है, ज्यादातर जो आपका साल होता है उसके अंदर ज्यादातर हिस्से में ये आपका ड्राई रन करता है। इसकी वजह से यहां पर क्या किया गया है, सरकार ने जो पानी जो है वो नर्मदा रिवर का इसके अंदर लेकर आए हैं। आप देख सकते हो यहां पर नर्मदा कुंड, आपको नर्मदा जो ये आपका सरदार सरोवर डैम जो है साइट है, वहां से ये एक नर्मदा मेन कनाल बनाया गया। आप देख पाओगे ये रेड कलर का मेन कनाल जा रहा है और ये कनाल बेसिकली आपका आप देख सकते हो यहाँ पर साबरमती रिवर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये अहमदाबाद से आप देख रहे हो ना, ये साबरमती रिवर है ब्लू कलर में। तो यहां पर क्या होता है, इससे क्रॉस करता है तो कुछ पानी नर्मदा कनाल का साबरमती रिवर में छोड़ दिया जाता है और ये पानी फिर साबरमती में आ जाता है। अदरवाइज अगर ये पानी नहीं आएगा नर्मदा से तो ये काफी हद तक ड्राई रहेगा, क्योंकि बारिश वगैरह थोड़ी कम होती है, उतना रेन का पानी बहुत ज्यादा आता नहीं है यहाँ पर। ऑल्दो यहाँ पर सरकार कह रही है कि हम कोशिश कर रहे हैं सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव लाने का, क्योंकि बहुत लंबे समय तक हम नर्मदा का पानी इसमें डाल नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर भी कमी हो जाएगी। तो इसके लिए जो, जो सीवेज का ट्रीटमेंट प्लांट्स वगैरह है उसके थ्रू सीवेज वाटर जो है वो हम साबरमती रिवर के अंदर डालने की कोशिश करेंगे, ऐसा बताया जा रहा है। ऑल्दो आप देखोगे तो नर्मदा का जो पानी है वो जो कनाल बनाया गया वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित हुआ है, स्पेशली कच्छ का जो रीजन है आप देख सकते हो, जो मेन कनाल है ये वाला है और उससे फर्दर अलग अलग कनाल्स बनाए गए हैं। कच्छ के रीजन्स में ये जाता है, बहुत लंबे दूरी तक जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है गुजरात में जो पूरा नर्मदा का पानी है। और इनफैक्ट ये भी बताया गया कि ये जो पूरा रिवर फ्रंट है वहां पर इस तरह से चीज़ें बनाने की कोशिश की जा रही हैं कि जो सिटी के ड्वेलर्स हैं, जो जो जैसे धोबी घाट हो गया, इन सब के लिए यहाँ पर फैसिलिटीज होगा, संडे मार्केट हो गया, अलग अलग जो मार्केट्स हैं वो भी यहाँ पर लगाए जा सकते हैं। तो ये सारी चीजें यहाँ पर की जा रही हैं सेकेंड फेज के अंदर, इन सब का भी ध्यान रखा जाएगा। तो ये पूरा Sabarmati Riverfront के बारे में है दोस्तों, सेकेंड फेज जो कि डेवलप कर जो है बहुत ही जल्द ये स्टार्ट हो जाएगा। फर्दर हमें यहाँ पर स्काई लाइन्स वगैरह ऊंची बिल्डिंगें देखने को मिल सकती हैं। चलिए जाने से पहले, क्योंकि हम रिवर की बात कर रहे हैं, तो चंबल रिवर यहां पर आपको बताना है कि कौन कौन से स्टेट से ये फ्लो करता है, जो चंबल रिवर है कौन से राज्यों से फ्लो करता है। इसका आंसर आपको आपको पता ही है कि मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं है कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.